नमस्कार, आप देख रहे हैं Tipss4Health और आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा healthy salad बताने वाले हैं जो कि ना सिर्फ आपके शरीर के अंदर की गंदगी को साफ़ करेगा, उसको डिटॉक्स करेगा, बल्कि आपके शरीर में अगर कुछ एक्स्ट्रा फैट है या फिर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ गई है या फिर आपके अंदर जो है थकान महसूस होती है, स्फूर्ति की कमी हो गई है, तो दोस्तों ये सलाद आपके इन सभी बीमारियों को दूर करने की क्षमता रखता है। अब इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने एक खीरा लिया हुआ है, एक मूली है, मूली के कुछ पत्ते हैं, गाजर है, चुकंदर है और नींबू है और एक हरा मिर्च है। इसमें हम जो है काला नमक का भी प्रयोग करेंगे और एक छोटा प्याज भी इसमें जो है हम ऐड करेंगे। तो दोस्तों आप देखते जाइए हम किस प्रकार से सलाद को बना रहे हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, इन सभी सब्जियों को जो है जो सलाद के लिए आप प्रयोग कर रहे हैं इनको अच्छे से आपको छील लेना है इस प्रकार से।
जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं जो है वीडियो जो है जल्दी जल्दी कर दूँगा, तो इसको आप स्किप कर सकते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जितनी भी सब्जियाँ थी, खीरा, गाजर, मूली, चुकंदर, प्याज, इनके ऊपर का जो छिलका होता है इसको हमने जो है साफ़ कर दिया है। और जो है ये जो मूली के पत्ते हैं इनको हमने जो है ले लिया है। अब इसके जो नीचे का जो ये वाला पोर्शन होता है दोस्तों मूली के पत्तों का, इसको आपको जो है यूज़ नहीं करना है, इसको आपको हटा देना है। तो दोस्तों अब क्या करना है कि ये जितनी भी सब्जियां हैं इनको आपको कद्दूकस से कस लेना है और बिल्कुल महीन महीन आपको जो है इसका कद्दूकस से सब सारी सब्जियां अलग-अलग जो है कद्दूकस से कस लेनी है। अब हम कद्दूकस से कसने, कसने के बाद आपको जो है वीडियो दिखाते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने खीरा, चुकंदर, गाजर, प्याज, मूली और मूली के पत्तों को पहले अच्छे से धुल लिया, उसके बाद इन्हें अब छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। और यहाँ पर आधा नींबू है और एक जो है मिर्च है। अब दोस्तों यहाँ पर जो इन सभी चीज़ों का मिश्रण है, अब दोस्तों इसको आपको जो है मिक्स करना है। और जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर खीरे का हमने प्रयोग किया। खीरा दोस्तों आपके शरीर का मोटापा कम करने में बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद होता है और जो है पानी की कमी को भी दूर करता है। अब ये गाजर तो आप जानते ही होंगे, गाजर जो है कितना जो है विटामिन ए से रिच फूड है। आप जो है अगर आपको गाजर आप प्रयोग करते हैं तो आपकी विभिन्न प्रकार की बीमारियां इससे भी दूर हो जाती हैं। चुकंदर हमारे शरीर में खून की कमी को दूर करता है और लाल रक्त कणिकाओं को बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। मूली का प्रयोग हमने यहाँ पर इसलिए किया क्योंकि मूली दोस्तों आपके लीवर के लिए रामबाण है। बहुत से लोगों को सुना होगा कि जो है लोगों को पीलिया हो जाता है, तो पीलिया रोग भी जो है दोस्तों लीवर से ही संबंधित होता है और लोग जो है मूली का प्रयोग करने के लिए बोलते हैं। तो दोस्तों अगर आप मूली का प्रयोग करते हैं और मूली के खासकर पत्तों का प्रयोग करते हैं तो दोस्तों आपके शरीर में आपके लीवर को बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा कार्य, इसकी जो है क्षमता बढ़ जाएगी और उसका जो है लीवर अगर किसी प्रकार के लीवर में किसी प्रकार की कोई समस्या है तो दोस्तों धीरे धीरे ठीक हो जाएगी और पा, पाचन तंत्र जो है आपका काफ़ी मजबूत हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो है ये सारी चीज़ें, यहाँ पर हमने प्याज भी लिया है, अगर आप चाहें तो प्याज ले सकते हैं, अगर कोई प्याज नहीं खाता है तो उसका प्रयोग ना करें। नींबू है और एक मिर्च है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है जो भी सब्जियाँ थी सबको हमने मिलाकर एक मिश्रण तैयार कर लिया है।
और यहाँ पर गाजर, चुकंदर, प्याज, मूली और मूली के पत्ते, नींबू, काला नमक वगैरह डाल के हमने इसको काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट बना लिया है। दोस्तों, खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट आपको लगेगा, आपको ये नहीं लगेगा कि इसको हम ज़बरदस्ती खा रहे हैं। दोस्तों, बहुत टेस्टी होता है। आप इसको खाने के साथ भी खा सकते हैं या फिर खाने के पहले भी खा सकते हैं। दोस्तों, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये समझ लीजिए प्रकृति के द्वारा दी गई बहुत सी चीज़ें इसमें मिक्स हैं जो हम जो है उसका सेवन नहीं करते, तरह तरह की चीज़ें खाते रहते हैं, लेकिन इनका सेवन हम जो है नहीं करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इसका प्रयोग करना चालू कर देंगे तो आपको अपने शरीर में बहुत सारे परिवर्तन देखने को मिलेंगे। एक से डेढ़ महीने इसका आप सेवन करिए, ठंडियों का मौसम आ चुका है, ये सारी चीज़ें आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगी। तो आशा करते हैं दोस्तों आप जो है इस वीडियो को देखकर आज से ही जो है ये सलाद खाना शुरू कर देंगे और अपने स्वास्थ्य को और ज़्यादा बेहतर बनाएंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हमने आपको एक बहुत ही स्वादिष्ट सलाद बनाकर दिखाया सब्जियों का। दोस्तों, ये आपके शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो इसको एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे कि आगे भी हम आपके लिए इसी प्रकार के स्वास्थ्यवर्धक वीडियो लाते रहें। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। नमस्कार।